हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि रोमन अंक में गिनती को कैसे लिखा जाता है। देखिए, रोमन अंक में गिनती को लिखने से पहले सबसे पहले हम लोग इसका बेसिक चीज़ों के बारे में जान लेते हैं। जैसे देखिए, एक को लिखा जाता है आई, पाँच को लिखा जाता है भी, दस को लिखा जाता है एक्स, पचास को लिखा जाता है एल, सौ को लिखा जाता है सी, पाँच सौ को लिखा जाता है डी और एक हज़ार को लिखा जाता है एम। देखिए, सबसे पहले हम लोग एक से लेकर के दस तक के गिनती को लिखने के लिए सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले एक को लिखा जाता है आई, तो यहाँ पर लिखेंगे आई को, यह हो गया एक। अब देखिए, हम लोग लिखेंगे दो को, तो यहाँ पर लिखेंगे दो जगह पर आई, यह हो गया दो। अब लिखेंगे तीन को, तो यहाँ पर लिखेंगे तीन जगह पर आई को, यह हो गया तीन। अब देखिए, यहाँ पर लिखना है चार को, तो देखिए चार को लिखने के लिए आप चार जगह पर आई को नहीं लिख सकते हैं। नियम होता है कि आप तीन जगह तक ही लिख सकते हैं। देखिए, चार को लिखने के लिए आपको इसके अगला अंक यानी पाँच को देखना है। देखिए, पाँच को लिखा जाता है भी। अब देखिए, आपको पाँच में से एक कम करना होगा। देखिए, अगर आप एक को इधर रखते हैं तो वह घटता है, अगर देखिए आप इधर लिखते हैं तो यह जुटता है। जैसे देखिए, अगर चार लिखना है तो सबसे पहले लिखेंगे पाँच को और हम लोग इसमें से एक को घटाएंगे तो एक को लिखेंगे यहाँ पर, यह हो गया चार। अब देखिए, यहाँ पर पाँच का है भी, यह हो गया पाँच। अब देखिए, छः को लिखने के लिए हम लोग पाँच में एक को जोड़ेंगे तो एक लिखेंगे यहाँ पर, यह हो गया छः। अब देखिए, लिखेंगे सात को, तो सबसे पहले पाँच लिखेंगे, इसके बाद दो, यह हो गया सात। अब लिखेंगे आठ को, तो आठ को लिखने के लिए पाँच को लिख करके हम लोग तीन को जोड़ेंगे, यह हो गया आठ। अब देखिए, लिखेंगे नौ को। देखिए, नौ को लिखने के लिए इससे हम लोग आगे जाएंगे, वह देखिए होता है दस, दस का देखिए होता है एक्स। देखिए, इसमें से आपको एक को घटाना होगा, यानी एक को यहाँ पर लिखना होगा। यानी देखिए, नौ को लिखा जाएगा आई और एक्स। अब लिखना है आपको दस को, तो यहाँ पर लिखेंगे एक्स को, यह हो गया दस। यानी देखिए एक से लेकर के दस तक यह हो गया रोमन अंक में गिनती। अब देखिए हम लोग लिखेंगे बीस को, तीस को, इस तरह से। देखिए अगर बीस लिखना होगा तो आपको सबसे पहले दो जगह पर एक्स को लिखना है, यानी यह हो गया दस और यह भी हो गया दस, यह हो गया बीस। अगर देखिए आपको तीस लिखना होगा तो आपको देखिए तीन जगह पर एक्स को लिखना है, यह हो गया तीस। अब देखिए अगर आपको चालीस लिखना होगा तो आप चार जगह पर एक्स को नहीं लिख सकते हैं। अब आपको देखना होगा चालीस से आगे, तो वह देखिए होता है पचास। देखिए पचास का होता है एल, तो आपको पचास में से दस को घटाना होगा, तो दस को लिखना होगा यहाँ पर, यह हो गया चालीस। अब देखिए अगर आपको पचास लिखना होगा तो पचास का होता है एल। अब देखिए अगर आपको साठ लिखना है तो आपको एल में दस को जोड़ना है, यह हो गया साठ। अगर आपको सत्तर लिखना है तो एल में हम लोग बीस को जोड़ेंगे, यह हो गया सत्तर। अगर देखिए आपको अस्सी लिखना है तो एल में हम लोग तीन जगह पर एक्स को जोड़ेंगे, यह हो गया अस्सी। अब देखिए अगर आपको नब्बे को लिखना है तो इससे आगे हम लोग सौ को देखेंगे। देखिए सौ का होता है सी, तो देखिए हम लोग सी में से दस को घटाएंगे, यानी देखिए सौ में से हम लोग दस को घटा देंगे, यह हो गया नब्बे। अगर देखिए आपको सौ को लिखना होगा तो उसको आपको लिखना है सी। देखिए यह जो है यह एक से लेकर के दस तक गिनती। अगर देखिए आपको ग्यारह लिखना है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सबसे पहले दस लिखना है और यहाँ से एक को जोड़ना है, यह हो गया ग्यारह। अगर आपको बारह लिखना है तो दस में आपको दो को जोड़ना है, यह हो जाएगा बारह। अगर देखिए आपको पच्चीस लिखना है तो सबसे पहले हम लोग बीस को लिखेंगे और देखिए यहाँ पर बीस हो गया तो पाँच और लिखना है। देखिए पाँच को लिखा जाता है भी, तो यहाँ पर लिख देंगे भी को, यानी यह हो गया पच्चीस। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि रोमन अंक में गिनती को कैसे लिखा जाता है।